नमस्कार दोस्तों, News Hindi TV चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय सेना ने तीन जवानों की शहादत का लिया बदला, मार गिराए आठ पाक सैनिक। पाकिस्तानी सैनिकों ने शुक्रवार को Jammu-Kashmir में उरी सेक्टर से लेकर गुरेज सेक्टर के बीच कई स्थानों पर नियंत्रण रेखा यानी एलओसी पर संघर्ष विराम समझौते का उल्लंघन किया, जिससे तीन सुरक्षा कर्मियों सहित छह लोगों की मौत हो गई। तो आखिर क्या है पूरी न्यूज रिपोर्ट, आइए विस्तार में इस वीडियो में जानकारी लेते हैं। पाकिस्तानी सैनिकों ने शुक्रवार को Jammu-Kashmir में उरी सेक्टर से लेकर गुरेज सेक्टर के बीच कई स्थानों पर नियंत्रण रेखा यानी एलओसी पर संघर्ष विराम समझौते का उल्लंघन किया, जिसमें तीन सुरक्षा कर्मियों सहित छह लोगों की मौत हो गई। अधिकारियों ने ये जानकारी दी। भारतीय सेना ने तीन जवानों की शहादत का बदला ले लिया है और आठ पाक सैनिक मार गिराए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी सैनिकों ने मोर्टार दागे और अन्य हथियारों से गोलीबारी की। पाकिस्तानी की कार्रवाई पर भारतीय सेना ने भी जमकर जवाब दिया है। भारतीय सेना के सूत्रों के अनुसार भारत ने पाकिस्तान के सात से आठ जवान मार गिराए। पाकिस्तान की ओर से मारे गए जवानों में दो से तीन एसएसजी कमांडर भी शामिल है। भारतीय सेना के अनुसार पाकिस्तान की तरफ से उकसावे की हरकत की शुरुआत की गई थी। पाकिस्तान ने उरी से लेकर गुरेज तक के क्षेत्रों में सीज फायर का उल्लंघन किया था, जिसका भारतीय सेना मुंहतोड़ जवाब दे रही है। अधिकारी ने बताया कि उरी के नमला में पाकिस्तानी गोलाबारी में सेना के दो जवान शहीद हो गए। उन्होंने कहा कि हाजीपीर सेक्टर में सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के एक सब इंस्पेक्टर भी शहीद हो गए, जबकि एक जवान घायल हो गया। उन्होंने बताया कि बारामूला जिले के उरी क्षेत्र में कमलकोट सेक्टर में दो नागरिकों की मौत हो गई। वहीं हाजीपीर सेक्टर के बालाकोट क्षेत्र में एक महिला की मौत हो गई। अधिकारियों ने कहा कि इन घटनाओं में कई लोग घायल हुए हैं। उन्होंने कहा कि उरी में विभिन्न स्थानों के अलावा बांदीपुरा जिले के गुरेज सेक्टर और कुपवाड़ा जिले के केरेन सेक्टर में भी संघर्ष विराम के उल्लंघन की सूचना मिली है। एक रक्षा प्रवक्ता ने यह भी बताया कि सेना ने घुसपैठ की एक कोशिश को विफल कर दिया। केरन सेक्टर में नियंत्रण रेखा के पास संघर्ष विराम का उल्लंघन कर घुसपैठ के लिए मदद की जा रही थी। श्रीनगर स्थित रक्षा प्रवक्ता कर्नल राजेश कालिया ने कहा कि केरन सेक्टर में नियंत्रण रेखा के पास अग्रिम चौकियों पर हमारे सैनिकों ने संदिग्ध गतिविधियां देखी। सतर्क सैनिकों ने संदिग्ध घुसपैठ के प्रयास को नाकाम कर दिया। उन्होंने कहा कि घुसपैठ के प्रयास के साथ ही पाकिस्तान ने बिना किसी उकसावे के संघर्ष विराम का उल्लंघन शुरू किया। नई दिल्ली में बीएसएफ अधिकारियों ने बताया कि बारामूला में नियंत्रण रेखा पर बल की आर्टिलरी बैटरी में तैनात उपनिरीक्षक एसआई राकेश डोभाल अपरात्र एक बजकर करीब पंद्रह मिनट पर पाकिस्तान की ओर से की गई गोलीबारी में घायल हो गए और बाद में उनकी मौत हो गई। अधिकारियों ने कहा कि उसी अग्रिम चौकी पर तैनात कांस्टेबल वसुराजा गोलीबारी में घायल हो गए। उनके हाथ और गाल पर जख्म है। राजा की हालत स्थिर है। अधिकारियों ने कहा कि उपनिरीक्षक ने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए सर्वोच्च बलिदान दिया। उन्होंने दुश्मन की ओर से भारी गोलीबारी का सामना किया।
डोभाल उत्तराखंड में ऋषिकेश के निवासी थे और वह 2004 में सीमा सुरक्षा बल में शामिल हुए थे। डोभाल के परिवार में उनके पिता, पत्नी और 9 साल की एक पुत्री है। कर्नल कालिया ने कहा कि उन्होंने मोर्टार और अन्य हथियारों से गोले दागे, इसका उचित जवाब दिया जा रहा है। एक सप्ताह के भीतर यह घुसपैठ की दूसरी कोशिश थी। इससे पहले 7-8 नवंबर की मध्य रात्रि माछिल सेक्टर में घुसपैठ का असफल प्रयास किया गया था, जिसमें तीन आतंकवादी मारे गए थे। उस अभियान में सेना के एक कैप्टन और बीएसएफ के एक जवान सहित तीन सैनिक शहीद हो गए थे। प्रवक्ता ने कहा कि भारत की सेना पाकिस्तान द्वारा Jammu-Kashmir में आतंकवादियों की घुसपैठ कराने के सभी प्रयासों को नाकाम करने के लिए पूरी तरह से तैयार है।
ऐसी ही डेली न्यूज़ अपडेट्स के लिए नीचे दिए गए लाल बटन पे क्लिक करके चैनल को Subscribe करिए। साथ में एक बेल आइकन आएगी, उसे भी प्रेस करिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।